मित्रों, गोस्वामी तुलसीदास कृत रामचरितमानस की हर चौपाइयाँ में ऐसी क्षमता है कि इन चौपाइयों के जप से ही मनुष्य बड़े से बड़े संकट से मुक्त हो जाता है। और चौपाई सिद्ध है। चौपाई का जाप करने से सरकारी नौकरी मिल सकती है, बीमारी दूर किया जा सकता है, प्रेम पाया जा सकता पा, पाया जा सकता है, शिक्षा पाई जा सकती है, सारे विघ्न को दूर किए जा सकते हैं। आइए आपको हम यह बता रहे हैं कि हमें किस काम के लिए किस चौपाई का जाप करना चाहिए। इस क्रम में आज आपको हम बता रहे हैं कि आपके घर में दरिद्रता कभी नहीं वास करे, कभी नहीं आपको घर में धन वैभव का कमी रहे तो आप किस मंत्र का जाप करें। तो ये प्रसंग जो है अयोध्या कांड के शुरू में ही है। अयोध्या कांड में जब प्रभु श्री राम जनकपुर से शादी करके माता सीता को लेकर आए और अयोध्या में बड़ी धूमधाम से उत्सव मनाया गया, उसी समय का ये प्रसंग है। इस चौपाई को पढ़ने से आपके घर में कभी भी दरिद्रता नहीं आएगी, दरिद्रता का वास ही नहीं होगा। तो शुरू में एक दोहा है कि श्री गुरु चरण सरोज रज निज मनु मुकुरु सुधारी, अबरनऊ रघुबर बिमल जसु जो दायकु फलचारी। श्री गुरु जी के चरण कमलों की रस से अपने मन रूपी दर्पण को साफ करके मैं श्री रघुनाथ जी के उस निर्मल यश का वर्णन करता हूँ जो चारों फलों को यानी कि अर्थ, धर्म, काम और मोक्ष को देने वाला है। अब यहाँ से आठ चौपाई जो है इसका अगर नित्य प्रति आप स्नान आदि से निवृत्त होकर सुबह में अगर इसका जप करें, इसका पाठ करें तो आपके घर में कभी भी दरिद्रता नहीं आएगी। जब तेरा मुँह ब्याही घर आए, अनित नव मंगल मोद बधाए, भुवन चारि दश भूधर भारी, असुकृत में घबर सही सुखवारी, रिधि सिधि संपत्ति नदी सुहाई, उमगी अवध अम्बुधि कहुआई। मनियरपुर नर नारी सुजाति, सुचि अमोल सुंदर सब भाती। कहीं न जाई कछु नगर विभूति, जनु यतनिये बिरंचि कर तूती। सब विधि सब पुर लोग सुखारी, रामचंद्र मुख चंदु निहारी। जब से श्री रामचंद्र जी विवाह करके घर आए, तब से अयोध्या में नित्य नए मंगल हो रहे हैं और आनंद के बधावे बज रहे हैं। चौदहों लोक रूपी बड़े भारी पर्वतों पर पुण्य रूपी मेघ सुख रूपी जल बरसा रहे हैं। रिद्धि सिद्धि और संपत्ति रूपी सुहावनी नदियां उमर उमर कर अयोध्या रूपी समुद्र में आ मिली। नगर के स्त्री पुरुष अच्छी जाति के मनियों के समूह हैं जो सब प्रकार से पवित्र, अमूल और सुंदर है। नगर का ऐश्वर्य कुछ कहा नहीं जाता, ऐसा जान पड़ता है कि मानो ब्रह्मा जी की कारीगरी बस इतनी ही है। सब नगरवासी श्री रामचंद्र जी के मुखचंद्र को देखकर सब प्रकार से सुखी हैं। मुदित मातु सब सखी सहेली, फलित बिलो की मनोरथ बेली। राम रूप गुणशीलु सुभाऊ, प्रमुदित होई देखी सुनिराऊ। सब माताएं और सखी सहेलियां अपनी मनोरथ रूपी बेल को फली हुई देखकर आनंदित है। श्री रामचंद्र जी के रूप, गुण, शील और स्वभाव को देख सुनकर राजा दशरथ जी बहुत ही आनंदित होते हैं। तो आप लोगों से आग्रह है कि आप सुबह में उठ के नित्य क्रिया से निवृत्त होके और इन चौपाइयों का जप जरूर करें। जय श्री राम।